प्यारे बच्चों, मोशन एजुकेशन में आपका स्वागत है। मैं आपका अपना किशन कुमार पाठक आज आपके लिए लाया हूं पाठ सात, समाकलन में आंशिक भिन्न। क्या लाया हूं बेटा? आंशिक भिन्न। ध्यान रहे, ये बिंदी लगानी जरूरी है। अगर बिंदी नहीं लगाएंगे तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर आंशिक भिन्न पढ़ते हैं अपन। आंशिक भिन्न पहले ग्यारहवीं कक्षा में हुआ करती थी, इस नाम का एक पाठ हुआ करता था किसी जमाने में, लेकिन अब ना तो ग्यारहवीं क्लास में है ना बारहवीं क्लास में है, लेकिन काम बहुत आती है साहब। तो इसलिए आज अपन पूरा लेक्चर केवल आंशिक भिन्न पर आधारित रखेंगे। आंशिक भिन्न क्या है? कोई भी व्यंजक जो अंश व हर के रूप में लिखा हो उसको अपन आंशिक भिन्न में तोड़ते हैं। आंशिक भिन्न का मतलब ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि अपने को याद है जो समाकलन होता है, अगर अंश व हर में है तो हर हर महादेव का तो फॉर्मूला लगता नहीं है समाकलन में। तो अपन कोशिश करते हैं कि अंश में एक रहे या कोई अचर मान रहे। अगर वहां पर कोई बीजीय पद है तो वो ऐसा होना चाहिए जो हर को अगर मैं टी मानूं तो उसका अवकलन बन जाए। अगर ऐसा नहीं होता तो मेरे को आंशिक भिन्न का सदुपयोग करना पड़ेगा। अब कैसे करेंगे ऐसा? तो यहां पर आंशिक भिन्न के बारे में बातचीत करते हैं बेटा। आंशिक भिन्न, मैंने कहा आपसे कि बेटा बिंदी जरूर लगानी है, अगर बिंदी नहीं लगाएंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, यह आंशिक भिन्न। सबसे पहले बात करी मैंने स्थिति फर्स्ट कि साहब स्थिति फर्स्ट क्या हो सकती है। तो यहां पर मैंने लिखा पी एक्स प्लस क्यू और बटे में एक्स माइनस ए और एक्स माइनस बी, ये आगे सर। जब ऐसा हो कि हर में एक घातीय गुणनखंड हो रहे हैं, जो हर है उसमें क्या हो रहा है, एक घातीय गुणनखंड। एक घातीय का मतलब x की घात क्या हो, एक हो। अब मुझे इसको आंशिक भिन्न में तोड़ना है। किसमें तोड़ना है? आंशिक भिन्न में। तो मैं क्या काम करूंगा, यहां लिखूंगा, देखना, a बटे में x माइनस ए और b बटे में x माइनस बी, ये लिख दिया सर। अब ये a और b इनके मान निकालूंगा, इनके मान अचर के रूप में आएंगे, यहां पर इसके मान रख दूंगा और समाकलन कर दूंगा। इसका समाकलन संभव नहीं था। क्यों नहीं था कि अगर इसको t मानता तो यहां पर ये इसका अवकलन नहीं बन रहा था। ठीक है, तो इसलिए मैंने इसको ऐसे तोड़ा आंशिक भिन्न में। बच्चा विश्वास कैसे कर ले, तो अपने को ये एग्जाम्पल के द्वारा बताना पड़ेगा। एक उदाहरण लेते हैं बेटा, यहां पर मैंने एक उदाहरण लिया था।
ये लिखा तीन एक्स और प्लस दो बटे में एक्स माइनस एक और एक्स माइनस दो। मान लीजिए ये कोई व्यंजक है। आज अपन समाकलन की बात नहीं करेंगे, आज केवल आंशिक भिन्न समझेंगे, ठीक है। तो यहां पर ये एक व्यंजक है, तीन एक्स प्लस दो बटे में एक्स माइनस एक, एक्स माइनस दो, हर में एक घातीय गुणनखंड हो रहे हैं। देखो आप, एक घातीय गुणनखंड, इसमें भी x की घात एक है, इसमें भी x की घात एक है। मैंने इसको आंशिक भिन्न के रूप में लिख लिया, ये मान लिया कि साहब मैंने ये आ गया साहब a बटा x minus एक और b बटे x minus दो, ये हो गया, ठीक है। ये मैंने a और b अपने मन से रख दी। अब क्या काम करता हूं, यहाँ एलसीएम लेके गुणा सुणा करता हूं, तो ये आ गया तीन एक्स और प्लस दो, ठीक है, तीन एक्स प्लस दो और साहब ए गुणा एक्स माइनस दो और बी गुणा एक्स माइनस एक, इसको मैंने नाम रख दिया साहब समीकरण नंबर एक, ठीक है। अब मेरा पूरा ध्यान कहाँ है, इस ए और बी के मान निकालने में। अब कैसे निकालते हैं इसके मान, देखिए आप, बारी बारी जो ये गुणनखंड आए ना, इनको बारी बारी जीरो के बराबर रखो। यहां पर x minus एक बराबर जीरो, यानी कि x बराबर एक, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर क्या हो जाएगा बेटा, समीकरण एक में रखने पर यह आएगा साहब तीन गुणा एक प्लस दो और ए, यह आएगा एक माइनस दो और बी गुणा जीरो। अब ये देखिए आप, ये कितना है पांच और यहाँ कितना है माइनस का एक, तो यहां से ए बराबर कितना आ गया बेटा माइनस के पांच, ये हो गया सर ए बराबर क्या आ गया माइनस पांच। अच्छा अब दूसरा गुणनखंड, इसको बराबर जीरो के रखो, x minus दो बराबर जीरो, x बराबर दो, ये भी कहां रखना है अपने को समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर। अब समीकरण एक में रखने पर क्या होगा देखो आप, ये आया अपने पास में तीन गुणा दो प्लस दो और ए गुणा जीरो, फिर बी गुणा दो माइनस एक, ठीक है। तो ये दो माइनस एक एक और ये कितना हो गया छह और दो आठ, तो यहां पर बी बराबर, बी बराबर कितना हो गया बेटा आठ। अब साहब आपके पास में ए बराबर है माइनस पांच और बी बराबर है आठ, तो मैं यहां पर ये कह सकता हूं, आगे नहीं लिख रहा, के साथ तीन एक्स प्लस दो और बटे में x माइनस एक और x माइनस दो को अगर मैं आंशिक भिन्न में लिखना चाहूँ तो ये लिख सकता हूँ माइनस पाँच बटे x माइनस एक और प्लस आठ बटे x माइनस दो। ये हो गया सर। अब ऐसा ही नहीं है कि ऐसे हवा में लिख दिया, इसको अगर मैं सरल करूँगा ना तो यही चीज आएगी, ये सरल करने पर यही आएगा। देखो आपको मैं बता देता हूं कि यहां पर मैंने एलसीएम लिया सर x माइनस एक और x माइनस दो, ये आ गया माइनस के पांच एक्स और प्लस के दस प्लस आठ एक्स और माइनस आठ। अगर इसको सरल करेंगे तो तीन एक्स, ठीक है, और साहब प्लस दो और बटे में x माइनस एक और x माइनस दो, ये हो गया सर। ये अपने पास में इसको सरल करने पर ये आ गया, मतलब इसको ये लिख सकते हैं। अब बालक कहेगा उद्देश्य क्या है, ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो बेटा समाकलन करने के लिए अंश में अचर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? अचर। अगर वहां पर कोई चर है तो वह ऐसा होना चाहिए जिसमें अगर हर को टी मानूं तो वो उसका अवकलन बन जाए, प्रतिस्थापन करने से उसको हटाया जा सके। लेकिन यहां पर नहीं हट रहा, तो अपन ने क्या काम करा, आंशिक भिन्न का सदुपयोग करा। ये देखो आप, ठीक है। तो कैसे करते हैं बेटा, सबसे पहले उसको अगर स्थिति फर्स्ट है अभी कि अगर हर में एक घातीय गुणनखंड हो रहे हैं तो आप उसको ऐसे लिखेंगे। फिर ए और बी के मान निकालने के लिए बारी बारी इन गुण गुणनखंडों को बराबर जीरो के रखेंगे, जिससे ए और बी के मान आ जाएंगे। वो ए और बी के मान यहाँ रखते हैं। नहीं आई बात समझ। एक और देखते हैं, डरना नहीं है। देखो आप यहां पर एक और एग्जाम्पल लेते हैं, है ना, सवालों की कोई कमी नहीं है। ये लिया अपन ने दो एक्स और साहब प्लस एक बटे में x प्लस एक, x प्लस दो और साहब x प्लस तीन भी ले लो साहब, ठीक है, तीन हो गए साहब, कोई दिक्कत नहीं है, तीन हो चार हो कोई फर्क नहीं। अब इसको तोड़ा साहब, तो यह a बटे x प्लस एक, b बटे x प्लस दो और c बटे x प्लस तीन, ये हो गया। अब यहां पर क्या हुआ, ये अपन ने माना है ए बी सी, अपना उद्देश्य क्या है, ए बी सी के मान निकालना, ठीक है। अपन क्या जा रहे हैं, ए बी सी के मान निकालने जा रहे हैं। तो यहां पर देखो आप, ये आ जाएगा दो एक्स और प्लस एक बराबर ए गुणा एक्स प्लस दो और साहब x प्लस तीन, फिर b गुणा यह आ गया x प्लस एक और x प्लस तीन, फिर c गुणा x प्लस एक और x प्लस दो। ये हो गई अपने पास में समीकरण नंबर एक। ठीक, अब क्या काम करता हूं मैं कि x प्लस एक बराबर जीरो और x बराबर माइनस एक, कहां पर रखने पर, समीकरण एक में, एक में रखने पर। क्या कर रहा हूं बेटा कि बारी बारी इन गुणनखंडों को जीरो के बराबर रखूंगा। ठीक है, तो ये रख लिया साहब। अब क्या हुआ कि यहां देखो आप दो गुणा माइनस एक प्लस एक, ये आ गया एक गुणा माइनस एक प्लस दो माइनस एक प्लस तीन, बी गुणा जीरो और सी गुणा जीरो, ये आ जाएगा माइनस दो और एक, माइनस का एक, यहाँ पर क्या है देखो आप प्लस का एक और प्लस के दो, तो ये आया अपने पास में माइनस एक बराबर ए गुणा, हाँ भाई ये एक और दो कितने हो गए दो, इसको इधर लाएंगे तो ये आ गया अपने पास में दो, तो ए का मान कितना आया बेटा माइनस एक बटे दो, ये ए का मान आ गया। ठीक है, कोई दिक्कत। अब साहब x प्लस दो बराबर जीरो, x बराबर माइनस दो रखने पर, माइनस दो समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर क्या हो जाएगा साहब, समीकरण एक में रखने पर देखो आप दो गुणा माइनस दो प्लस एक, ए गुणा जीरो, बी गुणा माइनस दो प्लस एक, माइनस दो प्लस तीन और सी गुणा जीरो। अब यहां देखो आप माइनस चार प्लस एक, यह आ गया माइनस के तीन। ठीक है, यहां बच रहा है माइनस एक और यहां बच रहा है प्लस का एक, माइनस एक प्लस एक गुणा करें तो क्या आ गया माइनस का एक, तो यहां पर आया अपने पास में ये है माइनस बी, तो बी का मान कितना आ गया बेटा एक, ये बी का मान आ गया। अब क्या काम करा अपन ने, x प्लस तीन बराबर जीरो, तो x बराबर माइनस तीन समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर, अब समीकरण एक में रखने पर क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा अपने पास में, यहां रखना है अपन दो गुणा माइनस तीन प्लस एक और साहब एक गुणा जीरो, बी गुणा जीरो और सी गुणा यहाँ पर आएगा माइनस तीन प्लस एक और माइनस तीन प्लस दो। हाँ भाई, ये है माइनस के छः और प्लस एक बराबर ये आ गया माइनस के पाँच। अच्छा यहाँ देखो आप, माइनस दो और माइनस एक तो क्या आ गया प्लस के दो, तो ये आ गया अपने पास में दो सी, तो सी बराबर आ गया माइनस पाँच बटे दो, ये हो गया। इसका मतलब अगर मैं यहाँ पर मान रखूं तो ए की जगह क्या है माइनस एक बटा दो, तो ये आएगा माइनस एक और दो एक्स प्लस एक, फिर बी की जगह पर क्या रखूंगा एक, तो ये आ जाएगा एक बटे एक बटे और एक्स प्लस दो, और सी की जगह पर क्या आ जाएगा माइनस पाँच बटे दो, ठीक है, और साहब एक्स प्लस तीन, ये हो गया साहब, ठीक है, बटा लगा देता हूं ऐसे, ये आ गया साहब। कितना आसान काम है। तो ये कब है, जब एक, हर में एक घातीय गुणनखंड हो रहा। अपन ने किसकी बात करी, स्थिति वन की, है ना। स्थिति द्वितीय क्या होगी उसके बारे में जानकारी लेते हैं। स्थिति सेकंड वो क्या होगी सर, ये है अपने पास में पी एक्स प्लस क्यू और बटे में एक्स माइनस ए और एक्स माइनस बी, इसका होल स्क्वायर। मतलब एक गुणनखंड की पुनरावृत्ति हो रही हो, एक गुणनखंड की क्या हो रही हो, पुनरावृत्ति। एक गुणनखंड दो बार आ रहा हो, हो एक घातीय है लेकिन एक गुणनखंड की क्या हो रही है, पुनरावृत्ति। तो ऐसी स्थिति में क्या करते हैं बेटा, ऐसी स्थिति में लिखेंगे ए बटे एक्स माइनस ए और बी बटे एक्स माइनस बी। अब चूंकि इसकी पुनरावृत्ति हो रही है तो एक बार तो बगैर घात के लिखेंगे, फिर यहां पर सी बटे और x माइनस बी की घात ऐसे करके लिखेंगे। मतलब अपने को ये याद रखना है कि कब कैसे तोड़ते हैं, कब कैसे तोड़ते हैं ये पता होना चाहिए। अगर एक घातीय गुणनखंड थे तो यहीं तक होता। यहां पर एक घातीय गुणनखंड में किसी गुणनखंड की पुनरावृत्ति हो रही है तो जिसकी पुनरावृत्ति होती है जितनी बार, जैसे यहां पर अगर तीन लिखा होता तो यहां पर एक, फिर दो, फिर एक और आ जाता है डी करके तीसरा। तो ये बात अपने को याद रखनी है कि जब गुणनखंड की, किसी गुणनखंड की पुनरावृत्ति होती है तब अपन कैसे इस्तेमाल करेंगे, ऐसे ऐसे ही विश्वास नहीं करना। उदाहरण लेते हैं अपन, ठीक है। उदाहरण क्या है साहब, यहां पर देखिए कि साहब पाँच एक्स माइनस दो और बटे में x माइनस एक और x माइनस दो इसकी घात दो। अब यहाँ पर इसके अनुसार a बटे x माइनस एक, b बटे x माइनस दो और c बटे x माइनस दो की घात ये दो। अब पाँच एक्स माइनस दो बराबर a गुणा x माइनस दो का होल स्क्वायर, फिर b गुणा ये आ जाएगा x माइनस एक और x माइनस दो और c x माइनस एक। ये हो गई समीकरण नंबर। अब मुझे यहाँ पर a b c ये क्या है, स्वेच्छ चर, इनके मान निकालना है। तो कैसे निकलेंगे साहब, देखो आप सबसे पहले बारी बारी इन गुणनखंडों को जीरो के बराबर रखो। तो यहाँ पर देखिए आप x माइनस एक बराबर जीरो, x बराबर एक, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, अब समीकरण एक में रखने पर क्या होगा देखो आप, पांच गुणा एक माइनस दो, ए एक माइनस दो इसका होल स्क्वायर, ये आ जाएगा b गुणा जीरो और c गुणा जीरो। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर एक, ये आ गया पांच में से दो गए तीन, तो a का मान कितना आ गया बेटा, a बराबर तीन, ये आ गया सर a बराबर तीन। अब x माइनस दो बराबर जीरो, x बराबर दो, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, अब समीकरण एक में रखने पर क्या होगा देखो आप, यहां पर देखें x बराबर दो रखना है, पांच गुणा दो माइनस दो और a जीरो, b गुणा जीरो और c गुणा दो माइनस एक, तो यहां से एक और ये आ गया दस में से दो गए तो आठ, तो यहां पर c बराबर कितना आ गया आठ। अब अपने पास में कोई गुणनखंड नहीं बचा जिसको मैं जीरो के बराबर रख लूं। भाई अब ऐसा कोई गुणनखंड नहीं है जिसको मैं जीरो के बराबर रखूं, तो उसके लिए मुझे क्या काम करना पड़ेगा, तरकीब नंबर तेरह, आइटम नंबर चौदह। क्या करेंगे साहब, यहां पर x के सबसे बड़ी घात देखो आप क्या है, x की घात दो, तो मैंने क्या काम करा, x समीकरण एक में, समीकरण एक में x की घात दो के गुणांकों की गुणांकों की गुणांकों की तुलना करने पर, तुलना करने पर। अब गुणांकों की तुलना करने पर क्या होगा देखो आप, यहां पर आएगा अपने पास इधर x का गुणांक, x की घात दो का गुणांक क्या है, जीरो, यहां पर a, यहां पर क्या है, प्लस b। तो ये आ गया अपने पास में, मान किसका निकालना है, b बराबर माइनस ए, और a का मान तो अपन निकाल चुके हैं ना बेटा, a का मान कितना था तीन, तो b का मान आ गया माइनस तीन, ये आ गया ए बी सी के मान यहाँ पे रख दो। तो यहाँ पर ये अपनी जो समीकरण है, ये सॉरी आंशिक भिन्न जो है वो क्या हो जाएगी, तीन बटे तीन बटे एक्स माइनस एक माइनस तीन बटे एक्स माइनस दो और प्लस आठ बटे एक्स माइनस दो इसकी घात दो, ये हो गया सर। ये तब इस्तेमाल करेंगे जब हर में किसी एक घातीय गुणनखंड की पुनरावृत्ति हो रही हो। क्या हो, एक घातीय गुणनखंड की पुनरावृत्ति हो रही। आई बात समझ? और देखते हैं अब अपन क्या काम करते हैं, स्थिति तीन के बारे में बातचीत करें। स्थिति तीन क्या होगी वो भी देखें सर। स्थिति तीन है कि पी एक्स प्लस क्यू और बटे में एक्स माइनस ए और एक्स के घात दो प्लस बी, ये है। मतलब अगर हर में अगर हर में एक द्विघातीय गुणनखंड हो या ज्यादा हो तब क्या होगा, यहां पर एक तो एक घातीय है लेकिन एक क्या है, दो घातीय गुणनखंड है। जब हर में जब हर में एक एक घातीय गुणनखंड हो और नहीं भी हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हर में दो घातीय गुणनखंड है तब उसको आंशिक भिन्न में कैसे तोड़ेंगे। तो भाई एक घातीय के, नहीं, के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, ए बटा एक्स माइनस ए, यहां पर दिक्कत है इसके लिए, तो यहां क्या करेंगे, बी एक्स और प्लस सी और बटे में एक्स की घात दो प्लस बी, ये हो गया सर। ये अपने को तब इस्तेमाल करना है जब हर में जब हर में एक दो घातीय गुणनखंड हो, जब हर में क्या हो, एक दो घातीय गुणनखंड हो। तो भाई ये उदाहरण के बगैर तो समझ में आने से रहा, तो क्या काम करते हैं, एक उदाहरण लेते हैं सर। तीन एक्स प्लस दो और बटे में एक्स प्लस एक और एक्स की घात दो प्लस दो, ये ले लिया सर। ये क्या करा अपन ने, तीन एक्स प्लस दो एक्स प्लस एक एक्स की घात दो प्लस दो, ठीक है, तो कैसे तोड़ेंगे साहब? A बटे x प्लस एक और साहब यहाँ आएगा बी एक्स प्लस सी और बटे में x की घात दो प्लस दो, ये हो गया। अब क्या काम करना है अपने को कि यहाँ पर मान निकालना है किन अचर के, ए बी और सी के। किसके मान निकालना है बेटा? ए बी सी के। वो कैसे निकालेंगे साहब? वही तरकीब नंबर तेरह आइटम नंबर चौदह, तीन एक्स प्लस दो बराबर ए गुणा एक्स की घात दो प्लस दो, फिर बी एक्स गुणा एक्स प्लस एक और सी गुणा एक्स प्लस एक। ये हो गई समीकरण नंबर एक। ये क्या आ गई बेटा? समीकरण नंबर एक। अब क्या काम करते हैं, पहले तो जिनका मान जीरो के बराबर रख सकते हैं वो रख के देखते हैं। तो यहाँ इस गुणनखंड का मान जीरो के बराबर रखते हैं, x प्लस एक बराबर जीरो, तो x बराबर क्या आ जाएगा? माइनस एक। कहाँ रखने पर? समीकरण, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर। अब समीकरण एक में रखा तो यहाँ क्या हो जाएगा बेटा? देखो आप, x बराबर माइनस एक रखा हूं, तीन गुणा माइनस एक प्लस दो। अब यहाँ पर माइनस एक रखेंगे तो a एक प्लस दो, ये आ गया b गुणा जीरो और c गुणा जीरो। हाँ भाई, ये है माइनस दो, सॉरी माइनस तीन और दो, माइनस का एक, और ये है तीन, तो a बराबर आ गया माइनस एक बटा तीन, ये a का मान आ गया। अब साहब यहाँ पर x की घात दो प्लस दो को बराबर जीरो के नहीं रख सकता। क्यों नहीं रख सकता? क्योंकि x की घात दो बराबर आएगा माइनस दो, और किसी भी संख्या का वर्ग कभी माइनस नहीं होता, काल्पनिक संख्या को छोड़कर। ठीक है, तो इसलिए ये तो पॉसिबल नहीं है। तो अब क्या करेंगे, तो अब मैंने आपको पहले तरकीब बताई थी ना, x की सबसे बड़ी घात लो, तो यहाँ x की सबसे बड़ी घात क्या है? दो। तो यहां से चालू करते हैं साहब, x की घात दो, समीकरण एक में, समीकरण एक में x की घात दो के गुणांकों की, x की घात दो के गुणांकों की की तुलना करने पर, तुलना करने पर अब क्या हो जाएगा साहब, x के घात दो के गुणांकों की तुलना करने पर ये आ गया जीरो और a, ये आ गया प्लस बी, ठीक है। ये देखो आप, यही तो है, x की घात दो ये रहा और यहाँ पे ये रहा, तो b बराबर क्या आ गया बेटा, b बराबर आ गया माइनस ए, यानी कि b बराबर आ गया अपने पास में एक बटा तीन, ये है साहब b बराबर एक बटे तीन। अब क्या काम करते हैं, समीकरण एक, समीकरण एक में अब x की घात दो हो गया, अब x के घात, x के गुणांक, x की घात एक के गुणांकों की, गुणांकों की तुलना करने पर, x की घात एक के गुणांकों की तुलना करने पर क्या हो जाएगा साहब, यहां देखो आप x के गुणांक कितना है तीन बराबर, यहां पर है ही नहीं x का गुणांक, यहां कितना है प्लस बी और यहां कितना है प्लस सी, तो यहां से c बराबर आ गया तीन माइनस बी, तो c बराबर आ गया अपने पास में तीन माइनस एक बटा तीन, तो ये आ गया नौ और एक तो आठ बटे तीन, तो c बराबर आ गया आठ बटे तीन, ये हो गया सब। अब a बराबर आपके पास मान आ गया, यहाँ रख दो, b बराबर यहाँ रख दो और c बराबर यहाँ रख दो, आ गया सब। तो अपने को ये याद रखना, ये कब इस्तेमाल करा मैंने, जब हर में एक गुणनखंड या एक से ज्यादा ऐसे हों जिसमें दो घात आ रही हो x की, दो घातीय गुणनखंड हो, तब अपन इसका इस्तेमाल करेंगे। किसका, स्थिति तीन का। किसका बेटा, स्थिति तीन का। अब साहब इसके बाद में देखें अपन, इसके बाद आते हैं अपन, ये स्थितियां प्रमुख प्रमुख तो ये थी, उसके बाद में कुछ परेशानियां खड़ी हुई। कैसे परेशानी खड़ी हुई कि यहां पर देखो आप स्थिति चार लिख देते हैं अपन, है ना, उसको स्थिति चार, स्थिति चार, स्थिति चार क्या है कि अगर ऐसा हो कि अंश व हर में x की घात समान हो, अंश व हर में x की घात समान हो, जैसे यहां पर आया अपने पास में p x की घात दो plus q x plus r और बटे में x माइनस ए और x माइनस बी, ये आ गया x माइनस ए और x माइनस बी। अब यहां पर अपने को क्या काम करना है कि अंश व हर में अगर x की घात की बात करें, अंश व हर में अगर आप x की घात की बात करते हैं तो यहाँ पर कितनी है, x की घात है हर में दो, अंश में भी घात कितनी है दो, अंश में और हर में x की घात क्या है समान बराबर। अगर ऐसी स्थिति होती है तो आप इसको कैसे तोड़ेंगे देखना आप, ये बहुत सावधानी वाली बात है, अक्सर करके बच्चा ये गलती कर देता है। यहां पर आपको लिखना पड़ेगा a प्लस और b बटे x माइनस ए और c बटे x माइनस बी, ये है ये a प्लस बी बटे x minus A plus C बटे x माइनस बी। कई किताबों में इस a के स्थान पर एक लिखा जाता है, ये तब है, यहां लिख देता हूं, चूंकि ये है जब x की, जब अंश व हर में, जब अंश व हर में, हर में x की घात समान हो, ठीक है, तब इस्तेमाल करें। अब मैं क्या कह रहा हूं आपसे कि कई किताबों में यहां पर ए के स्थान पर वो एक लिख देता है। वो इसलिए लिखता है कि वो ये मानता है कि भाई हमेशा हमेशा हर में जो x की घात होगी उसका गुणांक एक होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। यहां पर हर में और अंश में अगर बात की जाए तो जरूरी नहीं है कि अंश में जो x की सबसे बड़ी घात होगी उसका गुणांक एक ही होगा, कुछ भी हो सकता है। जैसे इसको अगर मैं सरल करूंगा तो यहां पर a का मान पांच आएगा, ठीक है। अगर मैं ये p सॉरी पांच का आएगा, अगर मैं इसको सरल करूंगा तो यहां पर a का मान p आएगा। अगर यहाँ x का x की घात दो का गुणांक एक होता तो यहाँ a का मान एक आता। तो मतलब यहाँ पर a का मान वो होता है जो x की घात दो का गुणांक होता है। लेकिन अपन क्यों बहस कर रहे हैं, अपन तो एग्जाम्पल लेते हैं साहब, एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। देखो यहां पर एक एग्जाम्पल लेते हैं, यह आया अपने पास में कि साहब तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स और प्लस एक और बटे में x माइनस एक और x माइनस दो, ये है x माइनस एक x माइनस दो। अब यहां पर अंश व हर में घातें कैसी हैं, बराबर। देखो अब हर में x की घात है दो, अंश में x की घात है दो, तो यहां पर क्या काम करेंगे बेटा, यहां पर अपन a प्लस बी बटे x माइनस एक और c बटे x माइनस दो, ये कर दिया। अब यहां पर तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस एक बराबर a गुणा x माइनस एक x माइनस दो प्लस बी गुणा x माइनस दो और c गुणा x माइनस, ये आ गया।
ठीक है, अब क्या काम करते हैं अपन के समीकरण एक में एक में x माइनस एक बराबर जीरो, x बराबर एक रखने पर क्या हो जाएगा सर? देखो आप, तीन गुणा एक, दो गुणा एक और एक, a गुणा जीरो, b गुणा एक माइनस दो और c गुणा जीरो। देखना जरा, तीन दो पाँच और एक छः, यहाँ पर है माइनस एक, तो b बराबर आ गया माइनस छः, ये b का मान आ गया। ठीक, अब साहब समीकरण एक में एक में x माइनस दो बराबर जीरो, यानी कि x बराबर दो रखने पर, x बराबर दो रखने पर, अब x बराबर दो रखने पर क्या होगा? X बराबर दो रखने पर यह आ जाएगा साहब अपने पास में, हाँ भाई, तीन गुणा दो की घात दो चार, दो गुणा दो प्लस एक, a गुणा जीरो, b गुणा जीरो और c गुणा दो माइनस एक, एक, तो ये आ गया बारह और चार सोलह और एक सत्रह, तो c का मान आ गया सत्रह। अब भैया बात हुई ए की, मैं ये कह रहा हूं कि यहां पर ए का मान अंश में जो x की घात दो है उसके गुणांक के बराबर आता है, ठीक है, लेकिन क्यों माने साहब, करके देखते हैं। अब यहाँ दोनों गुणनखंड रख लिए जीरो के बराबर। अब क्या काम करते हैं कि भाई आप तरकीब नंबर तेरह आइटम नंबर चौदह बढ़, तो यहाँ पर समीकरण एक में, समीकरण एक में x की घात दो में x की घात दो के गुणांकों की, गुणांकों की तुलना करने पर, तुलना करने पर क्या होगा बेटा, x की घात, x के गुणांकों की तुलना करने पर यह आ गया तीन और यहाँ a, तो ये आ गया a बराबर तीन। वेरी सिंपल सी बात है। अब देखो आप a बराबर तीन आ गया तो अपने पास में क्या आएगा, तीन माइनस छह बटे एक्स माइनस एक और सत्रह बटे एक्स माइनस दो, ये हो गया। ये तब इस्तेमाल करेंगे, तब इस्तेमाल करेंगे जब, जब क्या हो, अंश व हर में x की घात समान हो, जब अंश व हर में x की घात समान हो। अब बालक यहां पर एक और बात अड़काता है, वो कहता है कि सर अगर ऐसा हो कि अंश में हर की घात से ज्यादा आ जाए तो, नहीं समझे, ये यूं कहना चाह रहे हैं। स्थिति पांच देख लेते हैं अपन, स्थिति पांच, स्थिति पांच, ठीक है। स्थिति पांच क्या कह रही है? स्थिति पांच ये कह रही है कि अगर अंश में x की घात ज्यादा आ जाए, ठीक है, ज्यादा आ जाए, कैसे कि ऐसी स्थिति आ जाए p x की घात तीन प्लस q x की घात दो plus r x plus n और बटे में x माइनस ए और साहब x माइनस बी, ये आ जाए, तब क्या होगा? ठीक है, ऐसा हो सकता है। अब यहां पर बात आई कि यार ऐसा होगा तो क्या होगा, तो भाई आंशिक भिन्न जो है वो बराबर वालों के लिए तो ठीक थी। अब इसमें क्या काम करना पड़ेगा कि आपको इस हर से अंश में भाग देना पड़ेगा। आपको क्या काम करना पड़ेगा, भाग देना पड़ेगा, और भाग देकर अंश की जो घात है उसको कम करना पड़ेगा। बालक के समझ में नहीं आई कि यार ये क्या बात है साहब, तो ये भी देख लेते हैं। ये अपने पास में स्थिति पांच है, इसमें यहां पर लिखने की बात नहीं है, केवल यह है कि यहां पर अगर घात बराबर है तब तो ये इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर घात अंश की हर की घात से बड़ी है तो भाग देना पड़ेगा। आप साहब एग्जाम्पल तो समझना पड़ेगा अपने, उदाहरण से ही समझ में आ रहा है आपने। तो यहां पर ये देखिए कि एक एग्जाम्पल लिया साहब, भाग देना तो आता है ना बेटा, ये आया अपने पास में कि दो एक्स की घात तीन प्लस और साहब एक्स की घात दो प्लस दो एक्स और प्लस तीन बटे में एक्स माइनस एक और एक्स माइनस दो, ये आ गया साहब। अब अपने को क्या काम करना है कि इसको आंशिक भिन्न में तोड़ना है। तो सबसे पहले तो भाग लगाऊंगा। अब भाग किसमें लगाऊंगा, अंश में हर का भाग लगाऊंगा। तो हर क्या है बेटा, देखो आप, ये है अपने पास में दो एक्स की घात तीन प्लस एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस तीन और बटे में आए साहब, तो यहाँ आ गया एक्स की घात दो माइनस तीन एक्स और प्लस दो, ये है। अब भाग कैसे देते हैं याद करो, आठवीं क्लास में बहुत अच्छे तरीके से समझाया था ऐसे करके, ठीक है। ये था दो एक्स की घात तीन प्लस एक्स की घात दो प्लस दो एक्स और प्लस तीन, ऐसे यहां पर भाग लगा रहा हूं मैं एक्स की घात दो माइनस तीन एक्स और प्लस दो से। सबसे पहले इसकी जो सबसे बड़ी घात है उसको पकड़ता हूं और इसके पहले पद को पकड़ता हूं। तो यहां पर x की घात दो का इसमें भाग लगा, क्या आएगा बेटा, इसमें भाग लगाऊँगा तो ये आएगा दो एक्स, कितना आएगा? दो एक्स। तो यहाँ पर मैंने लिखा दो एक्स ऐसे, ठीक है। फिर साहब इसका गुणा करा इससे, तो यहाँ आ गया दो एक्स की घात तीन। फिर इसका गुणा करा इससे, तो ये आ गया माइनस छः एक्स की घात दो। फिर ये आ गया प्लस के चार एक्स, और फिर ऐसे लाइन खींच दी। यहाँ पर नीचे वाले पदों के चिन्ह बदलने पर ये अल्लाह को प्यारा हो गया। यहाँ कितना बचा? सात एक्स की घात दो और माइनस के दो एक्स और प्लस तीन। अब यहाँ से एक्स की घात दो को पकड़ा, इसमें भाग लगाया तो कितना बचेगा? सात, और वो भी क्या आएगा? प्लस का। तो यहाँ लिखा मैंने प्लस सात, यह आ गया सब, क्या लिख दिया? प्लस के सात। अब क्या काम करूँगा, इस प्लस के सात से गुणा करूँगा तो यहाँ आएगा सात एक्स की घात दो, फिर माइनस, ठीक है, इक्कीस एक्स, फिर आएगा प्लस और चौदह और बटे में घटाने की क्रिया में नीचे वाले पदों के चिन्ह बदल देते हैं, ये बदल दिए। अब ये तो अल्लाह को प्यारा हो रहा है, है ना। यहाँ कितना बचा बेटा? उन्नीस एक्स, और यहाँ कितना बचा? माइनस के ग्यारह, ये हो गया। अब x की घात दो का इसमें भाग लगाऊँगा तो ये गड़बड़ होगी सब, ये पॉसिबल नहीं है। तो अब क्या काम करेंगे, अब अब अपन यहाँ पर इसको, है ना, इसके रूप में लिखते हैं। ये कैसे लिखा जाएगा आपको याद है ना, यहाँ पर ये है अपने पास में कौन? भाजक, ये कौन है, सॉरी ये कौन है? भाज्य, इससे अपन भाजक, ये है अपने पास में शेषफल और ये है अपने पास में भागफल, ऐसे ही है ना। तो एल्गोरिथम नियम, कलन विधि आपको याद है ना क्या होती थी, यहां पर आता था क्या, ये टू एक्स प्लस सात, और ये अपने पास में क्या बच रहा है? शेषफल, तो ये आएगा शेषफल और बटे में, देखो लिख के बताता हूं, बराबर यहां पर आएगा अपने पास में दो एक्स और प्लस सात प्लस ये आएगा उन्नीस एक्स और माइनस ग्यारह बटे में ये आएगा एक्स की घात दो और माइनस तीन एक्स प्लस दो, ये हो गया सर। यहाँ पर इसको भाग लगाकर मैंने क्या काम करा है, इस इस भिन्न को ऐसे बदल दिया। अब यहाँ पर अपना ये क्यों करा अपन ने, ये अपन ने इसलिए करा था कि यहाँ पर अंश में जो x की घात थी वो हर की x की घात से ज्यादा आ रही थी। यहाँ पर अंश में जो x की घात थी उसमें हर की x की घात से ज्यादा आने के कारण अपन ने ये भाग का कार्यक्रम करा। अब अपना उद्देश्य पूरा हो गया साहब। अब अंश में x की घात एक है और हर में x की घात दो है, तो अब इसको अपन आंशिक भिन्न में तोड़ सकते हैं। बालक के इसको भी तोड़ो, अरे ये तो सीधा सीधा सा है, इसमें काय के तोड़ना है, ये तो दो एक्स प्लस सात है। तो अब क्या काम करेंगे साहब, अब अपन उन्नीस एक्स और माइनस ग्यारह और ये बटे में है x माइनस एक और x माइनस दो बराबर a बटे x माइनस एक और b बटे x माइनस दो, इसको सरल करेंगे। तो यहाँ पर उन्नीस, यहाँ पर उन्नीस और साहब x माइनस ग्यारह बराबर a गुणा x माइनस दो और प्लस b गुणा x माइनस एक, ये आ गई साहब समीकरण नंबर एक। ये क्या हो गई, समीकरण नंबर एक। अब अपने को a और b के मान निकालने, तो ऐसा तो अपन करते आ रहे हैं ना, तो कोई दिक्कत आएगी नहीं। तो मैंने क्या काम करा कि x माइनस एक बराबर जीरो, x बराबर एक, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर क्या हो जाएगा साहब, यह आ गया उन्नीस गुणा एक माइनस ग्यारह और a गुणा एक माइनस दो प्लस बी गुणा जीरो। देखें साहब ये माइनस एक और ये आ गया प्लस के नौ, तो यहाँ पर नौ का को आठ आया साहब, तो a बराबर आ गया माइनस के आठ। कोई दिक्कत? ठीक है, a बराबर कितना आ गया माइनस आठ। अब x माइनस दो बराबर जीरो, तो यहाँ पर आ जाएगा x बराबर दो, समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर अब x बराबर दो रखा साहब, तो ये आ गया उन्नीस गुणा दो माइनस ग्यारह, a गुणा जीरो और साहब b गुणा दो माइनस एक, तो यहाँ पर b का मान, हाँ भाई उन्नीस और दो कितने हो गए अड़तीस, अड़तीस में से ग्यारह गए, अड़तीस में से ग्यारह गए तो कितने बचे सत्ताईस, तो यहाँ पर आ गया b का मान सत्ताईस। ये हो गया था a और b का मान आ गया। तो जो अपनी समीकरण थी वो क्या थी, मतलब अपने को जिसको आंशिक भिन्न में तोड़ना था वो कैसे टूटेगी वो देखो आप। यहाँ पर अपना था कि दो एक्स की घात तीन प्लस और साहब x की घात देख लेते हैं, x की घात दो प्लस दो एक्स प्लस तीन और बटे में x माइनस एक और x माइनस दो, ये आया था सर। अब इसको कैसे तोड़ना था देखो आप, ये आया दो एक्स और प्लस सात, ठीक है, ये ऐसे था, फिर प्लस अब 19 माइनस एक्स, तो उसको अपन ने कैसे तोड़ा था कि a बटे, तो a का मान कितना है माइनस आठ और बटे में x माइनस एक और b बटे में ये आ गया सत्ताईस बटे x माइनस दो, ये हो गया सर। मैंने क्या काम करा कि जितने भी संभव आंशिक भिन्न थी, ठीक है, जो तरीके थे वो देख लिया अपन ने, ठीक है। अब साहब दो मानक सूत्र और थे जिनको अपन आंशिक भिन्न के माध्यम से देख लेते हैं, ताकि कल अपन जब प्रश्नावली के सवाल करेंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जैसे पहला कौन सा था साहब, आपको समाकलन वाली बात बता देता हूं कि ये है अपने पास में एक बटे एक्स की घात दो माइनस ए की घात दो और डी एक्स, ये आ रहा है सर, ठीक है, एक बटे एक्स की घात दो माइनस ए की घात दो, ऐसा कोई सूत्र नहीं होता, लेकिन अपन इसको सूत्र बना लेते हैं, है ना। तो कैसे बनेगा ये देखो आप, यहां पर इसको ले लेते हैं एक बटे एक्स की घात दो माइनस ए की घात दो, इसको लिख सकता हूं मैं एक बटे एक्स माइनस ए और एक्स प्लस ए, गुणनखंड कर दिए। अब ये एक घात एक गुणनखंड हो रहे हैं तो इसको लिख दिया मैंने ए बटे एक्स माइनस ए और बी बटे एक्स प्लस ये हो गया। अब यहां पर देखिए आप, एक बराबर ए गुणा एक्स प्लस ए और बी बटे बी गुणा एक्स माइनस ए, ये आ गया। इसको कह दिया समीकरण नंबर एक। अब क्या काम करते हैं कि x माइनस ए बराबर जीरो, x बराबर a, समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर, अब समीकरण एक में रखोगे तो देखो आप यहाँ तो है ही नहीं x, यहाँ पर क्या हो गया x बराबर a रखा तो a प्लस ए और साहब यहाँ b गुणा जीरो, तो ये आ गया अपने पास में a बराबर एक बटा दो, ये हो गया, ठीक है। अब x प्लस ए बराबर जीरो, तो x बराबर क्या आ गया माइनस ए, ये भी कहाँ रखा अपन ने समीकरण एक में, एक में रखने पर। अब समीकरण एक में रखने पर क्या हो जाएगा देखो आप, एक और ए गुणा ज़ीरो और बी गुणा, ये आ गया माइनस ए माइनस ए, तो यहाँ पर आ गया बी बराबर माइनस एक बटे दो ये हो गया। अब ए और बी के मान आ गए, तो इसका मतलब ये हुआ कि अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं, x की घात दो माइनस ए की घात दो को एक बटे दो ए और साहब x माइनस ए और माइनस एक बटे दो ए, इसको लिख सकते हैं x प्लस ए, ऐसे लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पर अपन ये कह सकते हैं कि साहब आई आई बराबर जो ये लिखा हुआ है एक बटे x की घात दो माइनस ए की घात दो, इसको आप लिख सकते हो एक बटे दो ए और x माइनस ए है ना, और डी एक्स और माइनस एक बटे दो ए और साहब एक बटे x प्लस ए और डी एक्स, ये लिख लिया साहब। ठीक, अब यहाँ पर क्या हुआ, एक बटे दो ये हो गया लॉग x माइनस ए और माइनस एक बटे दो ए, ये हो गया लॉग x प्लस ए और प्लस सी। अगर यहाँ पर एक बटे दो ए कॉमन ले लूँ तो ये आ जाएगा लॉग x माइनस ए और x प्लस ए, मापांक में ले लो आप, और प्लस सी। तो ये एक मानक सूत्र बन गया साहब, क्या कि x की घात दो माइनस ए की घात दो डी एक्स जो है ये बराबर होता है। ये कौन है अपने पास में, मानक सूत्र। मानक सूत्र ऐसा अगर कहीं दिखाई दे तो आप डायरेक्ट लिख देना। ये तो एक एक और होगा इसका दूसरा, इसका ही रूप है वो भी, ये है ए स्क्वायर और minus x square d x बराबर, ये क्या है एक बटे a square minus x square d x बराबर। इसको भी इसी तरीके से सरल करेंगे तो यहाँ आएगा एक बटे दो ए और लॉग ये base e a plus x और a minus x plus c, ये हो गया सर। ये दो मानक सूत्र याद रखने हैं और आंशिक भिन्न याद रखनी है। तो कल अपन जब आंशिक भिन्नों का उपयोग करते हुए समाकलन करेंगे तो इन दोनों मानक सूत्रों का भी उपयोग करेंगे और जो आंशिक भिन्न पड़ी थी उसका भी उपयोग करेंगे।
ठीक है, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, कल फिर मिलेंगे। धन्यवाद।
आशा करता हूं हमारे टॉप एजुकेटर का यह लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है और सही बताऊं तो पुण्य भी मिलता है। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.